Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉपिक Organisational Behaviour का Factors of Individual behaviour, यानी कि इंडिविजुअल का जो बिहेवियर होता है उन पे वो किन किन Factors पे डिपेंड करता है। देखिए, हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि Individual behaviour क्या होता है और क्या कैरेक्टरिस्टिक्स। वहाँ पे एक कैरेक्टरिस्टिक्स थी कि ये Individual behaviour कॉज्ड होता है। कॉज्ड यानी कि वो कुछ ना कुछ Factors होते हैं जिसकी वजह से आप बिहेवियर शो करते हो। अब सपोज करिए कि आप स्नेक वहाँ से गुजर रहा है तो आपने स्नेक को देखा और आप जो है डर जाओगे। ये जो फियरनेस की जो बिहेवियर था, डर गए, उसके डर के भागे आप वहाँ से दूर हटे। ये जो बिहेवियर है आपने क्यों शो किया? क्योंकि सामने से स्नेक गया और स्नेक क्या है आपको पता है कि स्नेक से डर लगता है, काट लेगा तो डेथ हो सकती है। तो आपने उसको देखा और आप उससे डरे और उससे दूर हटे। तो ये बिहेवियर क्यों आया? Because of snake. तो ये जो बिहेवियर है इंडिविजुअल का वो कॉज्ड होता है कि बच्चे ने गिलास गिरा दिया तो उसके बाद पेरेंट्स उस पर जो है गुस्सा करते हैं, तो कॉज था, गिलास नहीं गिरता तो पेरेंट्स गुस्सा नहीं करते, गिलास गिरा तो पेरेंट्स ने गुस्सा किया। तो ये जो Factors हैं वही Factors होते हैं जो इंडिविजुअल के बिहेवियर का रीजन बनते हैं कि जो भी बिहेवियर शो होगा वो Factors पे डिपेंड करता है। और अलग अलग Factors होते हैं जिसकी वजह से अलग अलग बिहेवियर शो किए जाते हैं इंडिविजुअल द्वारा, और इसी वजह से इंडिविजुअल डिफरेंसेस आता है। इंडिविजुअल डिफरेंसेस, सपोज करिए कुछ एम्प्लॉय ऐसे होते हैं जिनको आप ही हैं, आप स्टूडेंट हैं, आपको कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको मॉर्निंग में चार बजे उठकर जो है पढ़ना अच्छा लगता है, वहीं पे कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको लेट नाइट पढ़ना अच्छा लगता है। तो पढ़ना सभी का काम है, लेकिन जो है Factors हैं, अब Factors की वजह से बिहेवियर अलग है। कुछ को सुबह उठ के पढ़ना अच्छा लगता है तो कुछ को शाम को अच्छा लगता है। इसी तरीके से एम्प्लॉय की बात करें तो एम्प्लॉय में भी कुछ लोग जो है मॉर्निंग शिफ्ट में काम करना पसंद करते हैं तो कुछ लोग नाइट शिफ्ट में काम करना पसंद करते हैं। तो ये Factors है। और वो Factors दो तरीके के होते हैं, एक इंडिविजुअल Factors होता है, एक सिचुएशनल यानी स्टिमुलाई, यानी कि जो बाहर के, जहाँ पे आप बाहर के लोगों से इंटरेक्ट करते हैं वो फैक्टर होता है। ठीक, तो Individual behaviour में क्या होता है कि कुछ Factors जो है वो इंडिविजुअल के अंदर होते हैं, वहीं पे कुछ Factors जो है वो सिचुएशंस में होते हैं जिस सिचुएशन से आप इंटरेक्ट कर रहे होते हो। ठीक, Individual Variables कौन कौन से होते हैं? तो सबसे पहले होता है फिजियोलॉजिकल वेरिएबल। फिजियोलॉजिकल वेरिएबल्स यानी कि जो फिजिकली हैं, आपसे रिलेटेड फिजिकली हैं, आपका एज, आपका जेंडर, आपका फिजिकल एबिलिटीज़, आपकी इंटेलिजेंस, ये ये सारी चीज़ें क्या है, ये फिजियोलॉजिकल वेरिएबल्स में आते हैं। हेरिडिटी हो गया, नर्वस सिस्टम हो गया, तो ये सारी चीज़ें हैं जो अलग अलग इंडिविजुअल्स की अलग अलग तरीके से होती हैं। अलग एज है, अलग जेंडर है, अलग फिजिकल एबिलिटीज होती है। कुछ लोग ज़्यादा पावरफुल होते हैं तो कुछ लोग कम पावरफुल होते हैं, कुछ ज़्यादा मोटे होते हैं, कुछ पतले होते हैं, कुछ की आईक्यू अच्छी होती है, कुछ की आईक्यू कम होती है। तो ये उसकी वजह से बिहेवियर भी क्या होता है, डिफरेंसेस आते हैं। इन्हीं वजह से इंडिविजुअल डिफरेंस होता है। आप कहते हो ना ये मोटा है, ये पतला है, ये लंबा है, ये छोटा है, तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं because of individual variables. इसी तरीके से सोशियो साइकोलॉजिकल वेरिएबल्स हैं, जैसे कि आपका motivation, personality, perception, learning, attitude, emotional intelligence, ये सब क्या है, ये सोशियो साइकोलॉजिकल वेरिएबल है जो कि सोसाइटी में और आपके जो आप पेरेंट्स के साथ रहते हो तो उससे ये फ्रेम होता है। ठीक है, आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, आपका सोचने का तरीका, देखने का नज़रिया क्या है, आप कितनी जल्दी सीख लेते हो, आपका एटीट्यूड क्या है, पॉजिटिव रहता है, नेगेटिव रहता है, इमोशनल इंटेलिजेंस कैसा है, मोटिवेशन, आप कितनी जल्दी मोटिवेट होते हो या फिर डीमोटिवेट होते हो, इसके बेसिस पे भी आपका Individual behaviour होता है। कोई लोग आ गया, आपको कोई प्रोडक्ट सेल करना है तो आप तुरंत मोटिवेट होते हो, तुरंत प्रोडक्ट को परचेज कर लेते हो। वहीं पर कुछ लोग ऐसे होते हैं आप उनको समझाते रहो, वो जल्दी से मोटिवेट नहीं होते हैं किसी भी चीज़ के लिए। तो ये Individual behaviour है और Factors हैं, डिफरेंट रहते हैं और डिफरेंट बिहेवियर शो होता है। इसी तरीके से Situational Variables होते हैं, जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशनल वेरिएबल्स और जॉब वेरिएबल्स के बीच में कैटेगराइज कर सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल वेरिएबल में जैसे ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, वहाँ पे प्रोसेस क्या है, काम कैसे होता है, वहाँ का कल्चर कैसा है, साउथ है, साउदर्न कल्चर है, वेस्टर्न कल्चर है, या फिर आप जो है एम एन सीज़ हैं, तो कल्चर के बेसिस पे भी आपका बिहेवियर शो करेगा। अब आप सपोज करिए कि आप जो है किसी रेस्टोरेंट में काम करते हैं तो आपका आपका वहाँ के एम्प्लॉय का बिहेवियर अलग होगा। आप किसी आप सपोज करिए आप ट्रैफिक पुलिस हैं तो आपका बिहेवियर अलग होगा, आप जो है आर्मी में हैं तो आपका बिहेवियर अलग होगा। इसी तरह से जॉब वेरिएबल यानी नेचर ऑफ जॉब, आपका जॉब का नेचर कैसा है उसके अकॉर्डिंग भी आपका बिहेवियर अलग होगा। अब एक टीचर है तो टीचर का बिहेवियर आप कहीं पे भी देखेंगे तो आप उसको देख के समझ जाएंगे कि हाँ ये टीचर हो सकते हैं, ये पढ़ाने वाला काम करते होंगे। वहीं पे आप जो है किसी वर्कमैन को देखेंगे तो आप उसके बिहेवियर से जानेंगे हाँ ये वर्कमैन का काम करते हैं। तो नेचर ऑफ जॉब है उसके हिसाब से भी आप जो है बिहेवियर शो करते हो। वर्क इन्वायरमेंट कैसा है इस पर भी आपका जो है डिपेंड करता है कि अलग अलग Factors हैं जिसकी वजह से Individual behaviour शो होता है और इसी बिहेवियर की वजह से, इन Factors की वजह से इंडिविजुअल डिफरेंसेस भी होते हैं। एक टीचर जिस तरीके से बिहेव करता है उस तरीके से दूसरे प्रोफेशन में जो लोग होंगे वो अलग तरीके से बिहेव करेंगे। तो दो, दोनों इंडिविजुअल हैं लेकिन बिहेवियर क्या है, अलग है, because of because of nature of job. एक डॉक्टर का जॉब नेचर अलग है, एक टीचर का जॉब नेचर अलग है, एक जो है मिनिस्टर का जॉब नेचर अलग है, एक I S P C S का जॉब नेचर अलग है, तो सबके बिहेवियर भी अलग होंगे। तो ये Situational Variables हो गए। क्लियर? तो ये Factors हैं Individual behaviour के। Wish you all the best, keep watching.